Nurokind injections क्या हैं? Nurokind इंजेक्शंस क्या टैबलेट से बेहतर है? Nurokind इंजेक्शंस लेने के लिए आपको डॉक्टर क्यों बोलते हैं? क्या वो सेफ़ हैं कि बिल्कुल भी आपको नहीं लेने हैं? आज इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। देखिए, न्यूरोकाइंड मतलब आप समझ ही गए होंगे कि नसों में या फिर नसों पे अच्छा इफ़ेक्ट डालने वाले कुछ इंजेक्शंस आपको दिए जाते हैं जो कि आपको बोला जाता है लेने को। देखिए, यूजुअली अगर जाना जाए कि ये क्यों दिए जाते हैं, तो अगर आपके शरीर में किसी भी वजह से विटामिन बी की कोई कमी रह जाती है, देखिए स्पेशली देखा जाए तो विटामिन बी ट्वेल्व की अगर कमी आपके शरीर में है, बहुत ज़्यादा अगर आपने चेक कराया है विटामिन बी ट्वेल्व और आपके शरीर में बहुत ज़्यादा कमी आ गई है विटामिन बी ट्वेल्व की, अक्सर बोला जाता है कि आपको ये इंजेक्शन फॉर्म में ले लेना चाहिए। देखा जाए तो विटामिन बी ट्वेल्व के जो इंजेक्शन्स होते हैं या तो वो इंट्रामस्क्यूलर लगाए जाते हैं या इंट्रावेनस लगाए जाते हैं। अब बात ये आती है कि आपको टैबलेट क्यों नहीं दी गई है, आपको इंजेक्शन लेने के लिए क्यों बोला जाता है। देखिए, किसी किसी के अगर पेट में घाव होते हैं, स्पेशली घाव की बात की जाए तो अगर किसी को भी अल्सरेशंस हो गए हैं या किसी वजह से ड्यूडेनम या फिर आपके जो गैस्ट्रिक रीजन है, मतलब आपका जो स्टमक है, स्टमक की लाइनिंग में कुछ इशू है, या आपको किसी वजह से अल्सरेशंस है या कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको इस तरह की होती है, तो ऐसे समय पे बोला जाता है कि आप इंजेक्शंस ले लीजिए। क्योंकि देखिए, आपका विटामिन बी ट्वेल्व जो होता है वो ड्यूडेनम मतलब आपकी आंतों में काफ़ी ज़्यादा एब्जॉर्ब होता है। अगर आपके शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है तो ऐसा भी हो सकता है कि आपको आंत रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो या पेट में कुछ, कुछ भी गैस्ट्रिक इश्यूज़ की वजह से भी या फिर अल्सरेशंस की वजह से भी काफ़ी बार विटामिन बी ट्वेल्व कम हो जाता है। काफ़ी बार ये भी एक रीज़न होता है कि अगर शरीर में बहुत ज़्यादा विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो गई है और आपको लक्षण बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, ऐसे समय पर भी अक्सर बोल दिया जाता है कि आप क्या कीजिए, सीधा इंजेक्शंस लगवा लीजिए। देखिए, इंजेक्शंस I am मतलब इंट्रामस्कुलर, जो मतलब हिप पर भी आपको लग सकता है, आपकी मसल पे भी आपको लग सकता है स्पेशली। और कुछ फीमेल्स को जब बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है मेल्स को भी, तो आईवी भी लगा दिया जाता है। यूजुअली आईएम ही प्रेफर किया जाता है और आईएम आपको लगता है। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होने के बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, पर आज मैं उसके बारे में डिस्कस नहीं करूँगी। आज इस इंजेक्शंस की देखा जाए तो अगर ये इंजेक्शन की वजह से आपको क्या कोई स्पेशल लक्षण आते हैं, मतलब अगर आप ये इंजेक्शन लगाते हैं तो कोई प्रॉब्लम तो शरीर में नहीं हो जाती है, तो अगर आपको ऐसा लगता है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यूजुअली ये उन लोगों को दिया जाता है जिनको मसल की वीकनेस हो, नसें बिल्कुल भी काम ना कर रही हों, हाथ पैरों में झंझनाहट रहता हो, बहुत ज़्यादा थकावट महसूस होती हो, चलते फिरते चक्कर आते हो। कुछ फीमेल्स को देखा गया है कि अनीमिया की दिक्कत, मतलब ऐसा यूजुअली महसूस होता है कि फीमेल के अंदर अगर आरबीसीज की कमी है, लाल कोशिकाएं कम हैं, तो ऐसे समय पर भी ये विटामिन बी ट्वेल्व का इंजेक्शन आपको दे दिया जाता है। देखिए, विटामिन बी ट्वेल्व का ना बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट काम शरीर में होता है। सबसे पहले तो नसों को स्ट्रॉन्ग करना। देखिए, आपका जो शरीर है वो नसों पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है। आपके शरीर में कोई भी रिस्पॉन्स आप कर पाते हैं तो वो नसों की वजह से कर पा रहे हैं। जैसे ही नसों का वीकनेस होता है वैसे ही शरीर में बहुत सारे लक्षण आने लगते हैं।
अगर देखा जाए नर्वस सिस्टम की वीकनेस की वजह से मेंटली भी बहुत सारे सिम्टम्स आते हैं, इमोशनली भी आप अच्छा फील नहीं करते हैं, डिप्रेशन जैसे लक्षण आते हैं, न्यूरोपैथीज डेवलप हो जाती है। आप काफ़ी फीमेल्स में या मेल्स में देखा गया है कि वो पैर जो हैं उसके अंदर टिंगलिंग सेंसेशंस, मतलब ऐसा लग रहा है कीड़ियाँ चल रही हैं, बार बार पैर मुड़ जाना, चलते फिरते ऐसा लगता है कि शरीर में जान नहीं है, चक्कर जैसे पूरे दिन महसूस होना, कोई भी काम करने का मन नहीं करना, बहुत स्लोनेस आ जाती है। काफ़ी बार नसें स्ट्रांग ना होने की वजह से ये सब होता है। अक्सर देखा जाता है कि डायबिटीज़ जब आपको होता है, मतलब अगर आपको स्पेशली अगर आपका शुगर लेवल इंक्रीज़ हो गया, ग्लूकोज लेवल अगर शरीर में इंक्रीज़ हो गया है, डायबिटीज़ मेलाइटस अगर आपको हो गया, ऐसे समय पे नसें एकदम काम करना कम हो जाती हैं या नसों की कमज़ोरी एज अ कॉम्प्लिकेशन हमेशा देखी जाती है। ऐसे समय पर भी आपको ये लगवाने के लिए बोल दिया जाता है। ओवरऑल अगर आपको टायर्डनेस लगती है, लेमनेस फीलिंग लगती है, पूरा दिन मन करता है थकान थकान है और मैं सोता ही रहूँ, और शरीर में बहुत सारे अगर लक्षण इस तरह के आने लगते हैं, ऐसे समय पर आपको बोला जाता है कि आप ये I am मतलब इंट्रामस्कुलर या इंट्रावेनस ये इंजेक्शन लगवा लीजिए। देखिए ये जो इंजेक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा सेफ़ है, आप इसको लगवा सकते हैं, लेकिन कोशिश करें अगर आप हफ्ते में लगा रहे हैं तो एक दिन छोड़ के एक दिन या हफ्ते में तीन दिन आप इसे लगवा लें। जब भी आप ये इंजेक्शंस लेते हैं तो ध्यान रखिए कि जो भी आप जिनसे भी आप ये इंजेक्शंस लगवा रहे हैं आप कॉन्टीन्यूसली लगवाएं, ऐसा नहीं हो कि आपने एक लगवाया और उसके बाद बाकी पूरे वीक लगवाया ही नहीं। यूजुअली ये इंजेक्शंस जो हैं वो आपको टाइमली लगवाने होते हैं, आ, नहीं तो आपकी शरीर में पूर्ति उतने अच्छे से नहीं हो पाएगी। शरीर में अगर विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है तो बहुत सारे खाने पीने के पदार्थों से भी विटामिन बी ट्वेल्व की पूर्ति हो जाती है और ये इंजेक्शंस कुछ समय के लिए आपको हेल्प कर पाते हैं, आपकी एक बार पूर्ति कर देते हैं, लेकिन उसके बाद की जो खाने की पूर्ति है या विटामिन बी ट्वेल्व की जो पूर्ति है वो आपकी खाने से ही हो पाएगी। इसलिए आप कुछ ऐसे फूड या फ्रूट्स खाएँ जिसके अंदर विटामिन बी ट्वेल्व बहुत ज़्यादा हो। देखा जाए अगर कोई साइड इफ़ेक्ट अगर इस स्पेशली इस इंजेक्शन की वजह से अगर होता हो तो ऐसा कोई मेजर साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। काफ़ी लोगों को मल्टीविटामिन सूट ही नहीं करते हैं, उसकी वजह से उनके शरीर में एकदम से एलर्जी हो जाना या फिर छोटी सी भी एक टेस्ट डोज डालने के बाद भी एकदम से शरीर में कुछ रिएक्शंस, खुजली आ जाना या फिर बहुत सारे इरप्शंस आ जाना, रेडनेस हो जाना, अगर आपको ऐसा महसूस होता है तो आप एक टेस्ट डोज लगवाइए, मतलब एक छोटा डोज लगवाने के बाद ही उसको पूरी बॉडी में इंसर्ट कराइए। या फिर यूजुअली ये साइड इफेक्ट सिर्फ उन्हीं को देखने को मिलता है जिनको ओवर सेंसिटिव होते हैं, वो कुछ भी विटामिन और आ, किस कुछ एक पर्टिकुलर पदार्थों से कुछ कुछ लोग या कुछ एक पर्टिकुलर सॉल्ट से कुछ लोग बहुत ज़्यादा बहुत जल्दी रिएक्ट कर देते हैं उसकी तरफ में। इम्यूनिटी जो होती है हमारी बहुत जल्दी रिएक्ट कर देती है कुछ एक पर्टिकुलर सॉल्ट से, तो ऐसे समय पर ये होता है। यूजुअली ये बाकी किसी में नहीं होता है। यूजुअल प्रैक्टिस में न्यूरोकाइंड हम हर किसी को लगाते हैं जिनको विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होती है। बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स आपको देखने को नहीं मिलते हैं। अगर आपको साइड इफ़ेक्ट के तौर पे कुछ भी लक्षण आ रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर को बताइए, सो that वो कोई ब्रांड चेंज कर दें या कोई डिफरेंट आपको विटामिन बी ट्वेल्व सोर्सेज बता दें ताकि आप वो अपनी विटामिन बी ट्वेल्व की पूर्ति कर पाए।
देखिए, विटामिन बी ट्वेल्व जो है वो बहुत सारे फूड आइटम्स में होता है। कौन से फूड आइटम्स हैं, नेचुरली विटामिन बी ट्वेल्व को कैसे पूर्ति करें, कितने दिनों तक वो फूड प्रोडक्ट्स हमें खाने चाहिए, अगर आपको ये सब जानना है तो आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए कुछ लिंक मिल जाएंगे, उन लिंक्स पर जाइए, सारे वीडियोस एक्सप्लोर कीजिए जो आपके काम के वीडियोस हैं, आप उसे देखिए, अपनी नॉलेज को एनहांस करिए और ऐसे ही हमारे साथ हमारे वीडियोस देखते रहिए। धन्यवाद।